Hello guys, I am Dr. Kaushal Dudhrejiya and you are watching Unscripted Talks latest episode. And आप सभी का दिल से स्वागत है SKILLEDKB में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि GMC Gujarat medical council में अगर आपने सबमिट कर दिया है फॉर्म और अपॉइंटमेंट ले ली है तो वहाँ जाके किस तरह से प्रोसेस करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा civil hospital Asarwa Ahmedabad, BJ medical college आपने नाम पढ़ा ही होगा और यहाँ पर आपको स्क्रीन पर जो वीडियो दिखाई दे रहा है तो इस गेट से अगर आप जाइए तो किस तरह से अंदर आपको GMC की ऑफिस तक पहुँचना है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और गाइज अभी यहाँ से राइट लेना है और इसी रोड पर सीधे जाने का और यहाँ से लेफ़्ट लेने का। लेफ़्ट लेने के बाद यहाँ पर सीधे आप चलते जाओगे तब आगे एक कैंसर की हॉस्पिटल वहाँ पर बिल्डिंग दिखाई देगी। इस तरह से यहाँ पर कैंसर की बिल्डिंग के एग्जैक्ट सामने एक रोड दिखाई देगा। यहाँ पर एकदम सीधे सीधे जाओगे तो वो जो बिल्डिंग दिख रही है वही काउंसिल हाउस है और वहाँ पर फर्स्ट फ्लोर पर आपको Gujarat medical council की ऑफिस देखने को मिलेगी। और अभी आप जैसे GMC के ऑफिस पहुँच गए और एंट्री ली तो वहाँ पर काफ़ी सारे डेस्क हो गए। पहले डेस्क पे जाके आपको एक फॉर्म कलेक्ट करना है, वो वहाँ से देंगे पासपोर्ट डिटेल भरने के लिए। तो वो लेके आपको कहीं पे भी बैठ जाने का, बाहर बैठने की सुविधा है और सामने एक डेंटल काउंसिल का भी ऑफिस है तो वहाँ पर भी आपको बैठने देंगे फॉर्म फिलअप करने के लिए। तो वो फॉर्म किस तरह से फिलअप करना है यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा कि जितनी भी डिटेल्स आपसे पूछी गई है तो वो सभी डिटेल्स आपको भरनी है। और उसके बाद जो पासपोर्ट की डिटेल है तो वहाँ पर वीज़ा वीज़ा की इश्यू डेट कौन सी है और इश्यू डेट के बाद वो एक्सपायरी डेट कौन सी है तो वो सब आपको फिल करना रहेगा। एंड इमिग्रेशन, इंडिया से कब गए, इंडिया कब आए, तो वो जितनी भी बार आपका आना जाना हुआ है वो पूरी और सही एक्यूरेट डिटेल्स आपको फिलअप करनी है। एंड वो फिल हो जाए उसके बाद क्या करना है तो आप आपने जो ज़ेरोक्स करवाई है, काफ़ी ज़ेरोक्स वन कॉपी है, काफ़ी दो कॉपीज़ है, तो जो एक एक कॉपी सभी ज़ेरोक्स की एक कॉपी का पूरा एक सेट रेडी कर दो और जो एक्स्ट्रा बची है उसका दूसरा सेट रेडी कर दो। और जो अपॉइंटमेंट स्लिप है एंड एप्लीकेशन फॉर्म उसकी भी ज़ेरोक्स आपको साथ में लेके जानी है। तो वहाँ पे दिया गया पासपोर्ट का फॉर्म आपने फिल कर दिया और ये सभी पूरी चीज़ें लेके आपको काउंटर पर जाना है Gujarat medical council की ऑफिस में। पहले काउंटर पर अगर मना करें तो सेकंड काउंटर, दो काउंटर वहाँ पर काम कर रहे हैं। वहाँ पर जाके वो जितनी भी डिटेल्स आपसे मांगेंगे वो आपको बतानी है और वो ज़्यादा तो कुछ आपको पूछेंगे नहीं, आपके पास सभी डॉक्यूमेंट्स हो गए तो कोई भी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इतना हो जाने के बाद वहाँ से आपको एक वो पोस्ट का कार्ड देंगे और वहाँ पर आपका नाम लिखना है, आपका घर का पता है, एड्रेस लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है, पिन कोड लिखना है। वो सब लिखने के बाद वहाँ पर आपको ये सब चीज़ें सबमिट करनी है। और सबमिट करने के बाद आपको कुछ वो लोग, वो क्या सिक्योरिटी के तौर पे कुछ भी चीज़ आपको दे, देने वाले नहीं है, तो चिंता मत कीजिए। आप वहाँ पर फॉर्म सबमिट करेंगे तो कुछ दिनों के अंदर आपके घर पे उसका जो भी भेजना है उन लोगों को प्रोविजनल सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग वो आपको भेज देंगे। एंड उसके बाद क्या करना है तो सत्ताईस मार्च सत्ताईस मार्च को ऑनलाइन इंटर्नशिप के लिए वेबसाइट पोर्टल पर आपको जो भी अपडेट करना है वो सब आपका अकाउंट बनाने के बाद करना होगा। और उन्होंने वहाँ से ऐसा बोला था कि फिर से उसी जगह पर जाना है, वो सब जितनी भी कॉपीज़ नेक्स्ट टाइम सबमिट करने के लिए बोलेंगे वो लेके वहाँ पर जाना है। तो अभी दूसरी बार वहाँ पर जाना होगा जब आपको अपॉइंटमेंट मिले इंटर्नशिप के लिए। और उसके बाद काउंसलिंग के लिए एक तीसरा धक्का भी यहाँ पर होगा। तो इस तरह की प्रोसेस Gujarat medical council में रजिस्ट्रेशन की है। तो अगर आपको कुछ ज़्यादा क्वेश्चन हो तो मुझे यहाँ पर कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो और इसी तरह से वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूँगा। तो please do like, share and subscribe to this channel. मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।